मैं दिव्य और भव्य mahakumbh 2021 की समाप्ति तक यहीं पर बना रहूंगा और अपनी टीम के माध्यम से आप लोगों को पल पल की जानकारी देता रहूंगा। इतना ही नहीं, यहाँ पर दिव्य संतों और भव्य मंदिरों के दर्शन भी आपको करवाता रहूंगा। आज हमारे साथ मौजूद हैं महंत श्री नागा बाबा विक्रमपुरी जी, जिनसे हम कुंभ को लेकर अहम जानकारियाँ लेना चाहेंगे। स्वागत है आपका बाबा जी। कुंभ में अभी आप आए हुए हैं, तो अभी किस किस तरह के कार्यक्रम और क्रियाकलाप अभी रहने वाले हैं?
अभी इस समय कुंभ में काफ़ी हमारे अखाड़े की झांकियाँ निकलेंगी। 12 अप्रैल का शाही स्नान है, फिर 14 अप्रैल का शाही स्नान है। उससे पहले कुछ हमारे अखाड़े के जो पदाधिकारी लोग हैं, हमारी गुरु मूर्तियाँ हैं, वो अपना अपना प्रचार करते हैं, भक्तगणों को संदेश देते हैं, प्रवचन देते हैं और जो है झांकियाँ निकालते हैं, अच्छी अच्छी शोभाएँ निकालते हैं, जिससे कि भक्तों को उनका मनोबल बढ़े और उनमें उत्साह बढ़े, जिससे आने की उनकी दर्शन श्रद्धा।
बाबा, थोड़ी सी अपने बारे में आप जानकारी दीजिए, किस अखाड़े से आप आते हैं, किन के शिष्य हैं आप?
हम श्री पंच दशनाम जूना अखाड़ा, बड़ा हनुमान घाट, वाराणसी, काशी से। हम श्री महंत महंत श्री बिल्केश्वरपुरी जी महाराज मुरादाबाद वालों के शिष्य हैं। हमारा नाम महंत श्री नागा बाबा विक्रमपुरी जी है। हम श्री पंच दशनाम जूना अखाड़े से आठ साल की आयु से जुड़े हुए हैं।
तो अभी आप देश और दुनिया के लिए, अपने शिष्यों के लिए और इस देश के नव युवाओं के लिए क्या संदेश देना चाहते हैं?
हम अपने सभी गुरु मूर्तियों को नाम नारायण करते हुए सभी देशवासियों को यही संदेश देंगे कि वो जहाँ भी कुंभ पड़े, जैसे अभी हमारे haridwar में 2021 में कुंभ पड़ा है, एक शाही स्नान हो भी चुका है और अभी दो शाही स्नान बाकी हैं। तो सभी भक्तगणों से हमारा यही अनुरोध है, हाथ जोड़कर विनती है कि उसे अधिक से अधिक संख्या में दुनिया के श्रद्धालु भक्तगण जितने भी हैं वो सब पधारें। उनका हार्दिक अभिनंदन है, उनका स्वागत है, उनकी हर प्रकार से देख रेख और वह सेवा की जाएगी। इसीलिए हम नागा साधु यहाँ अपना अपना तंबू लगा के बैठते हैं और यही हमारी इच्छा है कि यहाँ आने से मोक्ष प्राप्त होता है, साधु संतों के दर्शन करने से कल्याण होता है, उद्धार होता है, परिवार में सुख शांति आती है और अपने जीवन में कुछ कुछ कर गुजरने के मार्गदर्शन प्रदर्शन प्राप्त होते हैं।
महाराज जी, एक सवाल आपसे है कि mahakumbh में आप आए हुए हैं और अगर हम व्यवस्थाओं की बात करें तो कितनी अच्छी सरकार और प्रशासन ने यहाँ पर व्यवस्थाएं आप लोगों के की आप लोगों के लिए की हुई है, थोड़ा सा इस चीज़ पर भी आप थोड़ा चर्चा करें।
देखिए, सरकार बहुत अच्छा कार्य कर रही है और ऐसी सरकार हमारे जीवन में पहले कभी नहीं आई। ऐसी सरकार हम तो ये चाहेंगे आगे भी चलती रहे और व्यवस्था सरकार बहुत अच्छा कार्य कर रही है, कार्य बहुत प्रगति पे चल रहा है, रात दिन सरकार का काम चल रहा है, सफाई पे भी, व्यवस्था पे भी कोई दिक्कत नहीं है किसी प्रकार की, फुल आनंद आ रहा है सरकार की तरफ से, हमको नागा साधुओं को कोई शिकायत नहीं है।
पूरा आनंद आ रहा है।
तो ये थे हमारे साथ विक्रमपुरी जी महाराज, जिन्होंने mahakumbh को लेकर अपनी जानकारियाँ दी। और जो लोग माँ गंगा के तट पर बसे haridwar में नहीं पहुँच पाए हैं, उनसे मैं विनम्र आग्रह करूँगा कि वो हमारे YouTube channel discovery of Devbhoomi और फेसबुक page Mahakumbh 2021 पर बने रहें।